हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूँ राज और आप देख रहे हैं वन TIUTION। तो आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं hs 2nd year की political science के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यानी कि class 12 political science एसेक बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आंसर्स के साथ डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो में सिक्योरिटी इन कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड के चैप्टर्स के पूरे डिटेल में क्वेश्चन आंसर्स को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जो कि इस साल फाइनल में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो, कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना, या फिर आप मुझे Instagram, Facebook पे फॉलो करके पूछ सकते हो। साथ ही साथ अगर इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो भी आप लोग ले सकते हो, छोटी सी पेमेंट करके डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक में। बाकी सारे चैप्टर्स के ऑलरेडी हम लोगों ने कुछ चैप्टर्स के वीडियो बना रखे हैं और कुछ चैप्टर्स के जल्दी हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे, ठीक है। तो चलो देर ना करते इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखो हम लोग शॉर्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। शॉर्ट क्वेश्चन हम लोग करेंगे, उसके बाद जो है कुछ ईयरली क्वेश्चंस भी करेंगे। ये सब सारे ही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, इसको आप लोग मिस आउट नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है what is mean by security. तो सिक्योरिटी का मतलब क्या है? तो the word security stands for freedom from threat, यानी कि खतरों से छुटकारा या फिर खतरों से जो हमें डर बना रहता है उससे दूर जो हमें जाना है, इसी को हम लोग कहते हैं सिक्योरिटी, ठीक है। What do you understand by internally displaced people. तो इंटरनली डिस्प्लेस्ड पीपल का मतलब क्या है? देखो कुछ लोग क्या होते हैं, who have fled their home but remain within the national borders is called internally displaced people. यानी कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने घर को तो छोड़ के जाते हैं लेकिन नेशनल बॉर्डर्स के अंदर ही रहते हैं, यानी कि देश के अंदर ही रहते हैं, उसी को कहते हैं हम लोग internally displaced peoples. What is the purpose of conducting nuclear test by India. तो इंडिया जो न्यूक्लियर टेस्ट किया था इंडिया ने, तो उसका पर्पस क्या था? देखो तो पर्पस सीधा सा सिंपल है, ताकि हम अपने टेरिटरीज को प्रोटेक्ट कर सके हमारे दुश्मन से, और ऐसे दुश्मन से जिनके पास न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है specially. What is mean by human security. तो ह्यूमन सिक्योरिटी का मतलब क्या है? तो ह्यूमन सिक्योरिटी का मतलब ये होता है कि protecting people rather than protection of states, यानी कि स्टेट यानी कि देश की सुरक्षा से पहले जो है ना ह्यूमन सिक्योरिटी के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। Give an example of global threat. Global threat का एक एग्जाम्पल, तो टेररिज्म एक ग्लोबल थ्रेट है, यानी कि पूरी दुनिया के लिए एक खतरा है। व्हाट इज नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, व्हाट इज इंटरनेशनल टेररिज्म। तो इंटरनेशनल टेररिज्म क्या है? तो देखो टेररिज्म एक ऐसा सिचुएशन है ना जहाँ पे सिटीजन्स और the territory more than one country involve हो जाते हैं। International terrorism has been possessing a very serious threat to international peace and security, यानी कि जो पूरे दुनिया में शांति और सिक्योरिटी का जो माहौल है उसको बर्बाद करने में सबसे पहला जो हाथ जाता है वो है वो टेररिज्म का। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है which what makes rich states richer get richer, यानी कि ऐसा क्या है जिससे कि जो रिच कंट्रीज है या फिर रिच स्टेट्स है वो और ज़्यादा रिच बनते चले जाते हैं। तो देखो जहाँ पे भी लो पॉपुलेशन ग्रोथ होगा और हाई पर कैपिटा इनकम होगा वहाँ पे जो है ना वो लोग अमीर पे अमीर बनते चले जाएंगे। जैसे यूरोप में देखोगे पॉपुलेशन कम है लेकिन पर कैपिटा इनकम बहुत ज़्यादा है। इंडिया में, मालदीव्स में, सॉरी नॉट मालदीव्स, मलेशिया, इंडोनेशिया, वियतनाम, ये सब जगह, बांग्लादेश, ये यहाँ पे देखोगे पॉपुलेशन, पाकिस्तान पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है लेकिन पर कैपिटा इनकम जो है ना बहुत कम है। व्हाट इज़ कोऑपरेटिव सिक्योरिटी। तो कोऑपरेटिव सिक्योरिटी क्या है?
What do you what why do people migrate लोग माइग्रेट क्यों करते हैं? तो देखो, लोग माइग्रेट करने का रीज़न सिंपल सा है, वो लोग बेटर लाइफ चाहते हैं स्पेशली इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ और स्टैंडर्डेबल एक लाइफ एक बेटर लाइफ के लिए जो है लोग माइग्रेट करते हैं, सिंपल सा बात है। नाटो का फुल फॉर्म क्या है? तो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। कौन से ईयर में तुम्हारा इंडिया ने टेस्ट किया था न्यूक्लियर डिवाइस? तो ये 1974 है। In which year global security has been emerge? तो ये 1990 का बात है जब ग्लोबल सिक्योरिटी इमर्ज हुआ था। एक एग्जांपल देना है आर्म कंट्रोल का, तो nuclear non proliferation treaty. When was non proliferation treaty sign? तो ये 1968 था। Write one component of India security strategy, तो एक सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी बताओ इंडिया का। तो to strengthen its military power, तो ये हमारा सिक्योरिटी यानी कि मिलिट्री को स्ट्रांग करो, इससे क्या हो जाएगा, तुम्हारी रक्षा जो है वो खुद ब खुद हो जाएगा। जब तुमको देखा ये जाएगा कि तुम बहुत ताकतवर हो तो तुम्हारे ऊपर कोई अटैक ही नहीं करेगा। तो ये सिंपल सा स्ट्रेटेजी है। What is pollution? Pollution क्या है? तो पोल्यूशन एक अनफेवरेबल कंडीशन है सराउंडिंग्स में, जहाँ पे अनवांटेड चीज़ जैसे कि हवा में अनवांटेड चीज़ें आ जाती हैं, फिर पोल्यूशन फैल जाता है वाटर वगैरह में, तो वो उसके बारे में बताया गया है। What is mean by social safety net? Social safety net का मतलब क्या है? अब देखो सारे क्वेश्चंस को मैं डिस्कस करते नहीं रहूँगा तो ये वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगा। अगर इस वीडियो का पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक में छोटी सी पेमेंट करके आप स्क्रीनशॉट जो है मुझे Facebook या फिर Instagram पे पहुंचा देना, ये वीडियो की पीडीएफ मैं आप लोग को वहीं पे दे दूंगा, ठीक है। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर चेकआउट जरूर करना। फिल इन द ब्लैंक्स के रूप में कुछ कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसे कि global poverty is another source of क्या, यह इनसिक्योरिटी। तो ग्लोबल प्रॉपर प्रोवर्टी भी यानी कि गरीबी भी एक तरीके से इनसिक्योरिटी है। Security dash implies from threat, तो सिक्योरिटी का मतलब ये फ्रीडम फ्रॉम थ्रेट है। Non traditional notion of security go beyond, ये मिलिट्री अटैक है। How many states attended chemical weapon convention, तो ये 181 स्टेट्स है, यानी कि कंट्रीज के बारे में बात हो रहा है यहाँ पे। In what ways the notion of disarmament helps to avoid violence? The disarmament requires notion to give up several kinds of weapons like biological weapon and chemical weapon. तो डिसआर्मामेंट का मतलब क्या है यहाँ पे, यानी कि लोग या फिर कंट्रीज जो है ना वो कुछ कुछ चीज़ों से मतलब बचने की कोशिश करेंगे, यानी कि कोई भी देश बायोलॉजिकल वेपन इस्तेमाल नहीं करेगा, केमिकल वेपन इस्तेमाल नहीं करेगा। हालांकि कहने को तो सारे देश कहते हैं, लेकिन कुछ कंट्रीज ऐसे हैं जो कि ये सब बातों को फॉलो नहीं करते हैं। Do all societies have the same conception of security? नहीं, तो सारे सोसाइटी जो है एक तरीके से कभी सोच ही नहीं सकते। जैसे कि अलग अलग तरीके के लोग हैं इस दुनिया में, अलग अलग तरीके की सोच है, उसी तरीके की सोसाइटी भी जो है ना वो अलग अलग तरीके से एग्जिस्ट करती है। What is global poverty? तो ग्लोबल पॉवर्टी क्या है? तो ग्लोबल पॉवर्टी एक सोर्स ऑफ थ्रेट है टू ह्यूमन सिक्योरिटी, यानी कि ह्यूमन सिक्योरिटी के लिए पॉवर्टी, जैसे मैंने ऊपर बताया आप लोगों को कि पॉवर्टी, गरीबी भी एक तरीके से बहुत बड़ा इनसिक्योरिटी बन जाता है। In poor countries generally population जहाँ पे ग्रोथ हाई है, whereas many rich countries are feeling shortage of population. तो देखो कहीं पे क्या होता है, कहीं पे ऐसा होगा पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे खाने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन बहुत सारे रिच कंट्रीज ऐसे हैं जहाँ पे पॉपुलेशन की शॉर्टेजेस हैं। उसके बाद है what is terrorism? Terrorism क्या है? तो टेररिज्म एक अनलॉफुल एक्टिविटीज़ है ताकि अनलॉफुल एक्टिविटी से जो है ना वो अपने डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल करने की कोशिश करते हैं। एक एग्जाम्पल देना है ग्लोबल थ्रेट, तो इंटरनेशनल टेररिज्म एक ग्लोबल थ्रेट है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा है give one example, give one example of global threat, तो ये तो हो गया। उसके बाद है write, write one new threat और to human security, one new human threat. Human threat क्या है? तो ये ग्लोबल प्रॉपर्टी ह्यूमन थ्रेट है। उसके बाद what is mean by security, security का मतलब क्या है ऊपर आप लोगों को मैंने बताया। ह्यूमन सिक्योरिटी ये भी डिस्कस कर लिया हम लोगों ने। वाई डू पीपल माइग्रेट, लोग बेटर अपॉर्चुनिटी के लिए माइग्रेट करते हैं। एक सोर्स बताना है मॉडर्न वर्ल्ड में थ्रेट का, तो टेररिज्म है। कॉजेज ऑफ माइग्रेशन, तो गरीबी एक कारण है जिसकी वजह से लोग माइग्रेट होते हैं। जैसे कि स्पेशली बिहार और यूपी झारखंड से लोग जो है ना मुंबई और साउथ की तरफ मूव करते हैं। क्यों? गरीबी की वजह से, क्योंकि यहाँ पे जो है ना इंडस्ट्रियल सेक्टर्स नहीं है और साउथ में और गुजरात के साइड में जो है ना वो बहुत सारे इंडस्ट्री सेटअप है, इसलिए लोग वहाँ पे माइग्रेट करने की कोशिश करते हैं। तो गरीबी एक सबसे बड़ा रीज़न है। Write any one virus that can threat human health, जो ह्यूमन हेल्थ के लिए खतरा है, एक वायरस का नाम बताओ। तो यहाँ पे इबोला लिखा है, कोरोना भी उसमें से एक वायरस आप लोग लिख सकते हो। What is the international, what is international terrorism, international terrorism क्या है? तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया, जहाँ पे कई सारे देश के सिटीजन्स इन्वॉल्व हो जाएंगे और कई सारे देश इन्वॉल्व हो जाते हैं, उसी को हम लोग कहते हैं इंटरनेशनल टेररिज्म। और टेररिज्म तो पता ही होगा आप लोगों को, आतंकवाद जिसे हम लोग कहते हैं हिंदी में। Write difference between migration, migrants and refugees, तो माइग्रेंट्स एंड रिफ्यूजीज के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ना, 2013, 15 और 17 में आया हुआ है, ठीक है। तो माइग्रेंट्स और रिफ्यूजीज का मैं एक शॉर्ट में बता देता हूँ कि जो माइग्रेंट्स है ना उसको कोई भी कंट्री लेना नहीं चाहता है, लेकिन रिफ्यूजीज़ को कोई लेने से मना नहीं कर सकता। नॉर्मली जो माइग्रेंट्स है वो का, काम के तलाश में भटकते हैं, लेकिन रिफ्यूजीज जो है ना वो वार से, नेचुरल डिजास्टर और political प्रोसिक्यूशन से प्रेरित होते हैं, पीड़ित होते हैं, और इसके वजह से उन लोगों को एक जगह से एक जगह मूव करना पड़ता है, यानी कि वो मजबूरी में मूव करते हैं। लेकिन माइग्रेंट्स क्या होता है, ज़रूरी नहीं कि वो मजबूरी में मूव करें, कहीं बेटर लाइफ और बेटर अपॉर्चुनिटी के चलते भी वो मूव कर सकते हैं। What is the difference between the traditional and non traditional security, तो इसको भी अच्छे से देखना, 2014 में पूछा गया था। दो एग्जाम्पल बताना हेल्थ एपिडेमिक्स, तो ये तुम्हारा ब्लड बर्ड फ्लू हो गया और एच आई वी एड्स हो गया, तो ये हेल्थ एपिडेमिक्स हो गया। Do you think that terrorism is a threat to security, why? तो हाँ, ये ऑब्वियस सा बात है, ऊपर हम लोगों ने यही डिस्कस किया, ये ह्यूमन सिविलाइजेशन को ख़त्म कर सकता है। यूजुअली जो सिविलियंस है उनको टारगेट किया जाता है टेररिज्म, मतलब पब्लिक में वेपन्स इस्तेमाल किए जाते हैं, बॉम्ब ब्लास्ट किया जाता है। Write two new sources of global threat, तो एक ग्लोबल प्रॉपर्टी हो गया, दूसरा हेल्थ हो गया, ये सब सारे नए सोर्सेज ऑफ ग्लोबल थ्रेट्स है। Mention two components of India strategy, ये ऊपर भी हम लोगों ने डिस्कस किया था। सबसे पहला जो हमारा इंडिया का सिक्योरिटी स्ट्रेटजी, स्ट्रेटेजी है, सबसे पहला तो स्ट्रेंथनिंग मिलिट्री कैपेबिलिटी, यानी कि मिलिट्री कैपेबिलिटी पहला बढ़ाना है। दूसरी बात है strengthening international norms, international institutes to perfect its security interest. तो ये दो मार्क वाले सब सारे क्वेश्चन हो गए। अब हम लोग चार मार्क वाले क्वेश्चन देखते हैं जो कि कई बार रिपीट हो चुका है। जैसे कि ये हमारा पहला क्वेश्चन 2012 में आया हुआ है, four components of traditional notion.
और ये जो नंबर क्वेश्चन नंबर टू है ये 2015 में और 2018 में आ चुका है। Write briefly about global poverty, तो यानी कि आपको पता चल रहा होगा कि इस चैप्टर से ग्लोबल प्रॉपर्टी जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। ग्लोबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड क्वेश्चन आप पढ़ के जाना। What is the relation between human security and health, ये भी 2017 में पूछा गया है। What are the four components of security strategies of India, तो ये तो हमने ऊपर भी बात किया, तो वहाँ ऊपर हम लोगों ने दो बात किया था, यहाँ पे चार मार्क्स के लिए। तो चार मार्क्स के लिए आपको थोड़ा सा ज़्यादा लिखना होगा पॉइंट, जैसे कि टू डेवलप इट्स इकोनॉमी और मिलिट्री स्ट्रेंथनिंग तो पता ही है, ऊपर डिस्कस किया हम लोगों ने, स्ट्रेंथन करना इंटर, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट्स और ऑर्गेनाइजेशन। और थर्ड कंपोनेंट है हमारा, हम जो है ना बहुत सारे जो मीटिंग सिक्योरिटी चैलेंजेस है विद इन द कंट्रीज उसको हम लोग सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। तो ये सब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। रिफ्यूजीज के बारे में आप लोग को अच्छे से पढ़ना है, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मिलिट्री अलायंस और छः मार्क वाले क्वेश्चन में ये सब सारे आप लोगों को क्वेश्चंस पढ़ने हैं। तो आई होप कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, और अगर ये वीडियो पसंद आया होगा, ये पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक में जाके एक छोटी सी पेमेंट करके ये पीडीएफ ले सकते हो। इन सब सारे क्वेश्चंस को आप लोग अच्छे से देख के जाना एग्जाम्स में फाइनल के लिए, और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। और हम जल्दी हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।